आप देख रही है MNS News सच जुरूरी है नमस्कार दर्शुकों यह है MNS News Network मैं हूँ आपके साथ आरती आए देखते आज की कुछ खास कबरे दिल्ली NCR में धूल भरी आंदी और जमा जम बारिश का अलट इन राज्यों में आज बरसेंगे बादल तीन जुन से फिर सताने लग की गर्मी दिल्ली NCR साइथ पूरे उत्तव भारत में इंदीनों प्री मांसून गतिविदिया जारी है पिछले कुछ दिनों से चिलचलाती गर्मी से लोगों को रात मिली हुई है ताजा पच्च्चि में विक्षों के चलते दिल्ली NCR साहित कई प्रादेशों में जमा जम बारिश हो रही है वही जून का पहला हफ्ता कैसा रहने वाला है इसको लेकर मोसम विभाग की तरफ से आपडेट जारी किया गया आई एमडी के मुताबिक पिछले दो दिनों से एक्टिव पस्चिम में विक्षों का असर दो जून तक बना रहेंगा इसके कारण दिल्ली N आसमान में बादल नजराएंगे आई एमडी की मुताबिक करनाटा के आंतरिक रिस्तों में एक जूर यानी की आज भारी बारिश देखने को मिल सकते हिमाचल प्रदेश के कही जगों पर दो जून तक बारिश की गतिविदिया जारी रहेंगी इन में मनाली कसोली चंबा द के मुताबिक पश्चिम हिमाचल हिमाले पंजाब के कुछ हिस्सों दक्षीन करनाटक आंधर प्रदेश के तटिय भागों में रायल सिमा और लक्षदीप में हलकी से मध्यम बारिश के साथ एक या दो तेज बारिश की संभावन है हर्याना राजस्तान और दिल्ली के कुछ कि हिस्सों में हलकी से मध्यम बारिश और धूलबरी आंधी चल सकती है अंडमान और निकोबार द्वी समुव में हलकी से मध्यम बारिश की संभावना है पश्चिमी उत्तर प्रदेश पश्चिमी मध्यप्रदेश और गुजरात की उत्तरी भागों में दक्षिन मध्यम मह मैंने में कई पच्च में विक्षोमों में प्रभावित जिसके परणाम स्वरूप राजानी में 1937 के बाद से साब से ठंडा मैं का अनुप हुआ इस मैंने का आउसत अधिक्तम तापमान 34.8 डिग्री सेलसियस रहा है बता दे कि 3 जून से तापमान बढ़ता शुरू हो रहा है लेकिन अगले 7 दिनों तो 40 डिग्री सेलसियस से अधिक रहने की संभावना नहीं है 3 जून से 10 जून के बीद बारिश कुछ कम होने वाली है आईए देखते अगले ख़बर की तरफ IMD का UP में येलो अलर्ट इन जिलों में बारिश के साथ वजरपात की संभावना चलेंगी तेज हवाई उत्तरप्रदेश में अगले तिन दिनों तक राज़े में बारिश की संभावना है हाला कि बीति कुछ दिनों में बारिश के कारण राज़े में भीशन गर्मी से लोगों को रहात मिलिये लेकिन फिर से राज्य में IMD के ने कई जिलों में बारिश के साथ वजरपाद की संभावना को देखते हैं येलो अलर्ट जारी किया गया इन जिलों में जिलों के अलावा आसपास भी तेज हवाय चल सकती है IMD ने सरहानपूर, शामली, मुझपर फूर, मुझपर नगर, बारगत, मेरट, गाजियाबाद, हापूर, गौतम नगर, बुद्धा नगर, बुलंशाद, बिजनो, अर्मेरा, अमरोहा, मुरदाबाद, अलिगड, संभल, बदायू और आसपास के जिलों में अलर्ट जारी कि इन जिलों में विबाग ने मद्ध तेज बारिश की संभावना जिताए, बारिश के साथ ही वजरपात होने की बात, विबाग की और से कही गई है, विबाग की माने तो कही जिलों में ओले भी गिर सकते हैं, IMD ने दिये जानकारी, मुसम विबाग के और से जिलों में एलो जारी किया गया वहातेज हवाय चलने की बात कही गई विबाग की माने तो यहां करीब 30-40 की मी प्रतिगंटे की रफ्ता से हवाय चल सकती है विबाग ने बारिश और वजरपात की कारण विजिबिलिटी कम होने की बात भी कही है बारिश की संभावना वाले इलाकों में लोगों को अलर्ट रहने की लिए का गया खास ओल पर बुजुद्गों को घर से नहीं निकले की सला दी गई आईए देखते हैं अगली ख़बर की तरफ हिमाचल के दो जिलों में बर्फ बारी बारिश के बाद तापमान में रेकार्ड गिरावट हिमाचल परदेश के उचे पाड़ पर बर्फ बारी हुई है और अनहीलाकों में बारी बारिश हुई शिमला के चांसल और कुलू के रोहतांग में दो सेंटिमीटर तक हिमार हिमत पहले कभी नहीं देखी गई चमबावा में अधिक्तम तापमान में गिरावट चमबा के अधिक्तम तापमान सामन्य की तुल्ना में सबसे अधिक 19.8 डिग्री सेलसेस की कमी देखी गई और यह घटकर 18.2 डिग्री सेलसेस रहो गया वही कांगलाव का अधिकतम तापमान सामाने से 17.1 डिगरी की गिरावट के बाद 19.4 डिगरी उना का 15 डिगरी की गिरावट के बाद 24 डिगरी शिमला का 10.1 डिगरी की गिरावट के बाद 15.6 डिगरी और केलां का 13.5 डिगरी डुलकने के बाद 8.1 डिगरी रहा सोलन का उनिस पचाश पाच डिग्री के गिराट के बाद 12.60 डिग्री और बिलासपूर का 22 डिग्री से 14.60 डिग्री के गिराट के बाद मंडी का अधिकतम तापमान सामान्य से 14 डिग्री गिरकर 21 डिग्री पर आ गया इसी तरह नुतोनम तापमान में भी रिकार्ड गिरावाट दाच की गई प्रदेश की आदा दर्जल शारों का नुतोनम तापमान 10 डिग्री से निचे गिर गया आई वाले इलाकों में ठंड से बजने के लिए लोगों ने अलाव जलाना शुरू कर दिया अब आप हमारे चैनल को आपके मोबाइल पर भी देख सकते हैं मोबाइल पर देखने के लिए प्ले स्टोर से मनस्टीव डाउनलोड करें इंस्टालिंग ट्वीटर आईकू फेस्बूक और कई सोशल मीडिया के प्लाटपरम पर हमारा चैनल उपलब दे आप इसे यूटूब पर भी देख सकते हैं आप हमारे चैनल को लाई भी देख सकते हैं www.mnsnnews.tv.com पर फिलाल वक्ते जला दर्शी को ब्रेक का ब्रेक से लोटने के बाद देखेगा देश और दुनिया की तमाम कब्रे बने रहे हैं MNS News पर नमस्का ये है MNS News निट पर और आप देख रहे हैं MNS News